नमस्कार दोस्तों मैं राकेश पांडे आप सभी का हार्दिक अविनिन्दन करता हूँ दोस्तों एक बार की बात है एक साधू का नियॉर्क में बड़े पत्रकार इंटर्व्यू ले रहे थे पत्रकार साधू से बोलते हैं सर आपने अपने लास्ट लेक्चर में संपर्क यानि की कॉन्टैक्ट और संजोग यानि की कनेक्शन इस पर आपने स्पीच दिया लेकिन ये बहुत कन्फ्यूस करने वाला था क्या आप इसे समझा सकते हैं साधू मुस्कुराएं और उन्होंने कुछ अलग पत्रकारों से ही पूछना सुरू कर दिया और साधू पत्रकार से पूछते हैं क्या आप नियॉयॉक से हैं पत्रकार बोलते हैं येस सन्यासी पूछते हैं फिर से आपके घर में कौन-कौन है पत्रकार को लगा कि साधू उनका सवाल टालने की कोशिस कर रहे हैं क्योंकि उनका सवाल बहुत व्यक्तिगत और उसके सवाल के जवाब से अलग था फिर भी पत्रकार बोला मेरी माँ अब नहीं है पिता है तथा तीन भाई और एक बहन है सब साधी शुदा है साधू ने चेहरे पे एक मुस्कान के साथ पूछा आप अपने पिता से बात करते हैं पत्रकार चेहरे से गुस्य में लगने लगा साधू ने फिर पूछा आपने अपने फादर से लास्ट कब बात की थी पत्रकार ने अपना गुस्सा दबाते हुए जवाब दिया साध एक महिने पहले साधू ने पूछा क्या आप भाई बहन अक्सर मिलते हैं आप सब आखिर में कब मिले एक परिवार की तरह इस सवाल पर पत्रकार के माथे पर पसीना आ गया इंटर्व्यू मैं ले रहा हूँ या साधू ऐसा लगा साधू पत्रकार का इंटर्व्यू ले रहा है एक आख के साथ पत्रकार बोला क्रिस्मस पर दो साल पहले साधू ने फिर पूछा कितने दिन आप सब साथ में रहें पत्रकार अपनी आखें उससे निकले आसों से पूछते हुए बोला तीन दिन साधू फिर पूछते हैं कितना वक्त आप भाई बहनों ने अपने पिता से बिलकुल करीब बैट कर गुजारा पत्रकार हैरान और सर्मिंदा दिखा और एक कागर पर कुछ लिखने लगा साधू ने पूछा क्या आपने पिता के साथ नास्ता लंच या डिनर लिया क्या आपने अपने पिता से पूछा कि वो कैसे है माता की मिर्टू के बाद उनका वक्त कैसे गुजर रहा है साधू ने पत्रकार का हाथ पकड़ा और कहा सर्मिंदा या दुखी मत होना मुझे खेद है अगर मैंने आपको अंजाने में चोट पहचाई हो लिकिन ये ही आपके सवाल का जवाब है संपर्क और संजोग, contact and connection आप अपने पिता के सिर्फ संपर्क में है, contact में है पर आपका उनसे कोई भी connection जुडाव नहीं है You are not connected to Him आप अपने फादर के संपर्क में है, जुडे नहीं है Connection हमेशा आत्मा से आत्मा का होता है Heart से heart का होता है एक साथ बैठना, भोजन, साजा करना और एक दूसरी की देखभाल करना, स्पर्स करना, हाथ मिलाना आखों का संपर्क होना, कुछ समय एक साथ बिताना आप अपने पिता, भाई और बहनों के संपर्क, कॉन्टेक्ट में है लेकिन आपका आपस में कोई जुडाओ, connection नहीं है पत्रकार ने आखे पोची और बोला, मुझे एक अच्छा और अविस्मरणिय सबक सीखने के लिए धन्राद, सिखाने के लिए धन्राद आज ये भारत की भी सच्चाई हो चली है सबके हजारों संपर्क है, कॉन्टेक्ट से पर कोई connection नहीं कोई विचार विमर्स नहीं, हर आदमी अपनी नकली दुनिया में खोया हुआ है जानते हैं दोस्तों, वो साधू कौन था? वो साधू और कोई नहीं, स्वामी विवेकानन जी थे तो दोस्तों, कॉन्टेक्ट ठीक है, बढ़ाई है लेकिन अगर एक अच्छा एक लॉंग relationship रखना है तो लोगों से सही माईने में जुड़िए उनसे सही माईने में connection करिए जब हाट से हाट, दिल से दिल का connection होगा दोस्तों तब वो संबंध, वो relationship, एक लंबा और एक मजबूत होगा धन्यवा दोस्तों जाहिन